हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ तुलसी के प्लांट की केयर और उसके Fertilizer के बारे में। आजकल गर्मियाँ काफ़ी तेज़ हो गई हैं और अगर आपकी तुलसी का पौधा सूखने लगा है और उसकी पत्तियाँ तेज़ गर्मी की वजह से जलने लगी हैं, तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ तुलसी के प्लांट के कुछ केयर टिप्स और उसके कुछ Fertilizer, जिससे कि तेज़ धूप और गर्मी में भी आपकी तुलसी हमेशा हरी भरी बनी रहेगी। तुलसी का प्लांट एक स्पेशल प्लांट है और हम सबके घरों में तुलसी का पौधा पाया जाता है। हम सब चाहते हैं कि हमारी तुलसी हमेशा हरी रहे और बिल्कुल सूखे ना कभी भी। तो कुछ ऐसे टिप्स मैं शेयर करने जा रही हूँ आपके साथ, जिसका अगर आप ध्यान रखेंगे तो कोई भी सीज़न हो आपकी तुलसी हमेशा हरी भरी बनी रहेगी और नई नई ब्रांचेस उसमें से आती रहेंगी। फ्रेंड्स, तुलसी दो तरह की होती है जो कि हमारे घरों में पाई जाती है। ये जो मेरे पास आपको ये तुलसी का पौधा जो दिखाई दे रहा है वो है काली तुलसी। इसकी पत्तियाँ कुछ काले सी रंग की होती हैं। अगर आप अपनी तुलसी की पत्तियों का इस्तेमाल खाने के लिए भी करते हैं, किसी बीमारी को दूर करने के लिए करते हैं, तो काली तुलसी हरी तुलसी से ज़्यादा गुणकारी होती है। अभी हम बात करते हैं कि हम अपनी तुलसी को हमेशा हरी और घनी कैसे बना के रख सकते हैं। तो इसके लिए जो सबसे पहला काम आपको करना है आपकी तुलसी पर, वो ये है कि इसकी आप साफ़ सफाई का ज़रूर ध्यान रखें अपनी तुलसी के प्लांट पर। तुलसी का जो पौधा है वो एक स्पेशल प्लांट है हमारे लिए, तो हमेशा आप इसमें जो पत्तियाँ सूख कर गिर गई हैं उनको टाइम टाइम पर निकालते रहें। ये एक बहुत ज़रूरी काम है, वरना अगर पत्तियाँ सूख कर आपके प्लांट में गिरती रहेंगी तो इससे हमारे प्लांट की पत्तियों में फंगस भी लग जाता है और पत्तियाँ सूख कर गिरने लग जाती हैं। तो इसलिए इनकी सफाई बहुत ज़रूरी है। टाइम टाइम पर इसकी मिट्टी की हल्की हल्की सी कुड़ाई आप करते रहें और अगर इसमें कोई घास वगैरह उगाई है तो आप इसको साफ़ करके निकालते रहें। इसमें पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है आपको, आपको इतना पानी नहीं डालना है कि इसकी मिट्टी गीली रहे। अगर इसकी मिट्टी बहुत ज़्यादा गीली रहती है तो इसकी पत्तियों में फंगस लग जाता है। इसके बाद अगर आप चाहते हैं कि आपकी तुलसी काफ़ी घनी हो जाए तो जो सबसे इम्पोर्टेंट काम आपको अपनी तुलसी पर हमेशा करते रहना है वो ये है कि इसमें जो ये फूल सूख गए हैं इनको आप हमेशा निकालते रहें। इसको आप अपने प्लांट में कभी भी ना छोड़ें, क्योंकि अगर आप इसको अपने प्लांट में छोड़ देंगे तो जो पौधा है वो अपनी सारी एनर्जी बीज को बनाने में लगा देगा और नई ब्रांचेस आनी रुक जाएंगी, तो तुलसी की ग्रोथ भी हमारी उसी समय रुक जाएगी और नई पत्तियां और नई ब्रांचेस आनी बिल्कुल भी बंद हो जाएगी।
तो टाइम टाइम पर आप इन सूखे हुए तुलसी के फूलों को निकालना बिल्कुल भी ना भूलें और इन्हें लगातार अपने प्लांट से निकालते रहें। इसके बीजों का इस्तेमाल आप नए पौधे बनाने के लिए भी कर सकते हैं। बारिश का सीज़न इसके बीजों को उगाने के लिए सबसे अच्छा सीज़न है। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं हम तुलसी के प्लांट के Fertilizer के बारे में। कुछ ऐसे Fertilizer जो कि आपको आपके घर में ही मिल जाएंगे। पहला जो Fertilizer है वो है सूखी हुई चाय की पत्ती। ये वो चाय की पत्ती है जो हमारे घर में चाय बनाने के बाद चाय की छन्नी में बच जाती है, तो आप उसको फेंके ना, आप उसको अच्छे से पानी से धो लीजिए और उसको धूप में सुखा लीजिए। और धूप में सुखाने के बाद हम इसका इस्तेमाल एक Fertilizer की तरह अपने तुलसी के प्लांट में कर सकते हैं। इसमें नाइट्रोजन की बहुत ही अच्छी मात्रा पाई जाती है। तो किसी भी प्लांट को घना बनाने के लिए और उसकी पत्तियों को हरा बनाने के लिए नाइट्रोजन एक बहुत अच्छा सोर्स है। तो जो चाय की पत्ती है वो एक नेचुरल सोर्स है, जिससे कि हमारे तुलसी की प्लांट की पत्तियां हमेशा हरी रहती हैं और लगातार इसमें नई नई ब्रांचेस निकल कर आती रहती हैं। आप तीन से चार चम्मच सूखी हुई चाय की पत्ती का इस्तेमाल अपनी तुलसी के प्लांट में पंद्रह दिन में एक बार अगर करेंगे तो इससे तुलसी के प्लांट की ग्रोथ बहुत ही अच्छी हो जाती है। इसके अलावा एक दूसरा Fertilizer जो कि Homemade fertilizer है, ये भी आपको आपके घर में ही मिल जाएगा, वो है केले का छिलका। केले के छिलके में भी नाइट्रोजन की अच्छी क्वांटिटी पाई जाती है। तो अगर आप अपने तुलसी के प्लांट को कोई नेचुरल Fertilizer देना चाहते हैं तो केले का छिलका भी एक बहुत अच्छा Fertilizer है तुलसी के प्लांट के लिए। इसके अलावा तुलसी के प्लांट में कभी-कभी चींटियाँ लग जाती हैं या फिर कोई कीड़े अगर आकर आपकी तुलसी के प्लांट की पत्तियों में लग जाते हैं, तो इस समस्या को आपकी तुलसी के प्लांट से दूर करने के लिए भी कई ऐसे नेचुरल सॉल्यूशन हैं जो कि हमारे घर में ही अवेलेबल हैं। किसी भी कीड़े या फिर फंगस को हमारी तुलसी के प्लांट से दूर रखने के लिए आप इन दो चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। पहली जो चीज़ है हमारे पास वो है हल्दी पाउडर। आप थोड़ी सी मात्रा में हल्दी पाउडर अपनी तुलसी के प्लांट की मिट्टी में छिड़क दीजिए या फिर डाल दीजिए, उसकी मिट्टी में मिला दीजिए। दूसरी जो चीज़ है जिसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं वो है बेकिंग सोडा, मीठा सोडा, जो सोडा हम घर में खाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, उसकी दो चार चुटकी आप अपनी तुलसी के प्लांट में उसकी मिट्टी में अगर डाल देंगे तो इनको डालने से हमारे तुलसी के प्लांट में ना तो कोई फंगस लगेगा और ना ही किसी भी तरीके का कोई कीड़ा या फिर चींटियां हमारी तुलसी के प्लांट में लगेगी। इसका इस्तेमाल आप पंद्रह दिन में या फिर बीस दिन में एक बार अपनी तुलसी के प्लांट में कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, तुलसी के प्लांट को इस समय गर्मियों में तेज़ धूप से बचाने के लिए आप इस पर पानी का स्प्रे ज़रूर करें। अगर शाम तक आपकी तुलसी का प्लांट आपको कुछ सूखा हुआ सा दिखाई दे तो आप शाम में भी इस पर पानी का स्प्रे कर दें। पानी का स्प्रे करने से हमारी तुलसी हमेशा हरी भरी बनी रहती है, इस पर कोई भी मिट्टी जमा नहीं होती है और ये एकदम ही क्लीन बना रहता है, साफ़ रहती हैं इसकी पत्तियाँ और एकदम हरी और चमकदार दिखाई देती रहती हैं हमेशा। तो आप इस पर पानी का स्प्रे गर्मियों में ज़रूर करें। फ्रेंड्स, इसके अलावा एक Fertilizer और मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो कि आप मार्केट से ले सकते हैं, ये है यूरिया। यूरिया एक इनऑर्गेनिक Fertilizer है। इसमें नाइट्रोजन की बहुत अच्छी क्वांटिटी पाई जाती है। इसका इस्तेमाल आप स्प्रे करने के लिए अपनी तुलसी के प्लांट में कर सकते हैं। इसको पानी में घोलकर आप इसको अपनी तुलसी के प्लांट पर छिड़क दीजिए या फिर स्प्रे बॉटल में भरकर आप इसका स्प्रे भी कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल आप महीने में एक बार अपनी तुलसी के प्लांट में कर सकते हैं। इसमें नाइट्रोजन की अच्छी क्वांटिटी होती है तो इसलिए इससे नई नई ब्रांचेस निकल कर आती रहती हैं। लेकिन अगर आप अपनी तुलसी की पत्तियों का इस्तेमाल खाने के लिए करते हैं, किसी दवाई के लिए करते हैं, तो आप इसमें यूरिया का छिड़काव ना करें। जो दो नेचुरल Fertilizer पहले मैंने आपको बताया है, चाय की पत्ती और केले के छिलके का Fertilizer, आप उसका इस्तेमाल ही अपनी तुलसी के प्लांट में करें। तो फ्रेंड्स, आप कुछ इन चीज़ों का ध्यान रखें और Fertilizer अपनी तुलसी के प्लांट में देते रहें तो आपकी तुलसी हमेशा हरी भरी और घनी बनी रहेगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.